हेलो बच्चों, आज फिर से एक नए टॉपिक को आपके सामने लेकर मैं हाजिर हूँ। आज का टॉपिक है way of walking on the road. सड़क पर चलने के क्या तरीके, क्या तौर तरीके होते हैं, आज हम उन सबको सीखेंगे। क्योंकि रोड एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी। इसीलिए हमें सड़क पर बहुत सावधानी से चलना चाहिए। आप सड़क पर कैसे भी नहीं चल सकते, किसी भी प्रकार नहीं चल सकते। There are certain rules and regulations to walk on the road. So here I am going to discuss all that. So let's start. सबसे पहले कंटेंट देख लेते हैं। सबसे पहले हम जेब्रा क्रॉसिंग को पढ़ेंगे, उसके बाद हम कुछ सिग्नल्स के बारे में जानेंगे। कुछ रोड साइंस होते हैं, आपने आते जाते कभी सड़क पार करते हुए या कभी आप गाड़ी में बैठे हुए हैं चले जा रहे हैं और कभी आप ट्रेन में भी हैं तो आप देखते हैं कि जगह जगह पर कुछ साइंस लगे होते हैं जिनका अपना एक मतलब होता है। तो क्या कहते हैं वो साइंस, आज हम उन सब के बारे में भी जानेंगे। उसके बाद conclusion. Actually this point should not be mention here, ये कंक्लूजन नहीं होना चाहिए था यहाँ पे। Here I am I have provided you some worksheets. तो कुछ वर्कशीट मैंने आपको प्रोवाइड कराई हैं लास्ट में at the end of the video, जिससे आपका एवेल्यूएशन होगा। वो कुछ वर्कशीट्स हैं, आप उनको करके ज़रूर देखेंगे, आपको मज़ा आएगा और आप ये भी जानेंगे कि आपने अब तक कितना सीखा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Part one is zebra crossing. कभी कभी आप लोगों ने देखा होगा कि काली सड़क पर सफ़ेद रंग की कुछ पट्टियाँ बनी होती हैं। इन पट्टियों का क्या मतलब होता है और इन्हें क्या कहा जाता है, ये क्वेश्चन ज़रूर आपके मन में आया होगा। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ, ये पट्टियाँ जेब्रा क्रॉसिंग कही जाती हैं। आपने कभी जेब्रा एनिमल को देखा होगा। जेब्रा एनिमल की वाइट स्किन पर ब्लैक कलर की पट्टियाँ होती हैं, या we can say black colour की स्किन पर वाइट कलर की कुछ धारियाँ होती हैं। तो इससे एक पैटर्न बन जाता है और वही पैटर्न जब सड़क पर आजमाया गया तो it look like a zebra, that's why it is called zebra crossing. ठीक है, आप इसे देख सकते हैं। ये देखिए, जगह जगह पर सड़कों पर, चौराहों पर इस तरह की stripes, white stripes on the black road आप देख सकते हैं। इनको जेब्रा क्रॉसिंग कहते हैं। और इसका बोर्ड, जो साइन बोर्ड लगा होता है वो इस तरह का होता है। ये बोर्ड अगर आपको आगे दिख जाए तो आप समझ जाइए कि जेब्रा क्रॉसिंग आगे है। लेकिन इसका यूज़ क्या होता है, क्यों हमें जेब्रा क्रॉसिंग का अंतर समझना चाहिए या जेब्रा क्रॉसिंग के बारे में जानना चाहिए, क्या यूज़ होता है इसका? तो आइए हम पढ़ते हैं कि a zebra crossing is a type of pedestrian crossing used in certain places around the world. It is distinguish character characteristics is that is gives priority to pedestrians in that motorists are obliged to stop when someone has indicated their intent to cross by waiting by the crossing. इसका मतलब हुआ कि ज़ेबरा क्रॉसिंग है जो पैदल चलने वाले लोग हैं उनको क्रॉस करने के लिए जगह जगह बनाई जाती है। एक सड़क मतलब एक जगह से दूसरे जगह पार करने के लिए, सड़क को पार करने के लिए ये एक सुविधा उपलब्ध कराई जाती है ताकि कहीं से भी आप सड़क को क्रॉस ना करें। जहाँ पर ज़ेबरा क्रॉसिंग बनी है आप वहीं से सड़क को पार करें। जब ज़ेबरा क्रॉसिंग आ जाती है तो जो मोटर बाइक चलाने वाले या जो भी व्हीकल चलाने वाले लोग हैं वो उस जगह पर अपनी कार की या जो भी व्हीकल लिए हुए हैं वहाँ पर वो अपनी स्पीड को थोड़ा स्लो कर लेते हैं, क्योंकि वहाँ पर उन्हें पता है कि यहाँ पर कभी भी कोई भी सड़क क्रॉस करने के लिए निकल सकता है। और ये एक प्लेस होता है, सेफ़ होता है। अगर कोई आप पार करने जा रहे हैं तो सामने वाला अगर अपनी गाड़ी लेकर आ रहा है तो वो उसको अपनी स्पीड को स्लो कर लेगा और सबसे पहले आपको प्रायोरिटी देगा कि आप उस सड़क को अच्छे से पार कर लें। एक बार फिर से पढ़ते हैं। A zebra crossing is a type of pedestrian crossing used in certain places around the world. ये पूरे वर्ल्ड में होते हैं, ठीक है। ये एक तरीके का डेकोरम है, we can say. Its distinguishing characteristic is that it gives priority to pedestrians in that motorists are obliged to stop when someone has indicated their intent to cross by waiting by the crossing. ठीक है, तो जो भी बंदा क्रॉस करना चाहता है सड़क को, अगर उसकी इंटेंशन है कि वो क्रॉसिंग सड़क को क्रॉस करने जा रहा है तो जो भी व्हीकल होल्डर होंगे वो अपनी स्पीड को स्लो कर लेंगे, otherwise they stop their vehicle and they will provide you and they will give you priority to cross the road first. Okay, I think ये आपको समझ में आ गया होगा why zebra crossings are important. Part second को हम देख लेते हैं, सिग्नल्स और ट्रैफिक लाइट्स। आप लोगों ने चौराहों पर देखा होगा जहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ होती है वाहनों की, वहाँ पर स्ट्रीट लाइट्स लगी होती हैं। स्ट्रीट लाइट्स में तीन लाइट्स मेजरली होती हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हो। ये देखिए, ये ट्रैफिक लाइट्स होती हैं, रेड, ग्रीन एंड येलो। इस तरह की ट्रैफिक लाइट्स आपने देखी होंगी। क्या है ट्रैफिक लाइट्स का मतलब? Traffic lights, traffic signals, stop lights और robots are signalling devices position at road Intersections, pedestrian crossings and other locations to control flow of traffic. Traffic के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए हम इनको ट्रैफिक लाइट्स भी बोल सकते हैं, ट्रैफिक सिग्नल्स भी बोल सकते हैं या स्टॉप लाइट्स भी बोल सकते हैं और रोबोट्स भी बोल सकते हैं। तो ये लगे होते हैं। आपने कभी देखा होगा कि जब कभी भी कोई भी तिराहा, चौराहा या कई सारी रोड्स आपस में मिल रही होती हैं तो वहाँ पर जब वाहन चलते हैं तो वो इरेगुलर वे में चलते हैं। कोई भी कहीं पे भी अपना वाहन फंसा देता है और उसका परिणाम, उसका रिज़ल्ट ये होता है कि ट्रैफिक जैम हो जाता है। उस ट्रैफिक जैम से बचने के लिए और ट्रैफिक के फ़्लो को कंट्रोल करने के लिए और सभी के टाइम को बचाने के लिए ट्रैफिक सिग्नल्स एक बहुत ही मददगार डिवाइस होते हैं। इसमें क्या होता है कि ये ऑटोमेटिकली जब एक सड़क पर ट्रैफिक का फ़्लो बहुत ज़्यादा हो जाता है, बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो दूसरे साइड का फ़्लो थोड़ा सा रोक देते हैं, दूसरे साइड को स्टॉप कर देते हैं और एक साइड के वाहनों को पूरा रिलीज़ कराने के बाद दूसरे साइड के वाहनों को निकाल देते हैं। इससे क्या होता है कि दुर्घटना की संभावना भी कम होती है और ट्रैफिक जैम की जो असुविधा है उससे भी लोग बच जाते हैं। The world's first traffic light was a manually operated gas light signals installed in London in December 1868. जो वर्ल्ड का पहला ट्रैफिक लाइट सिग्नल था वो मैनुअली यानी इंसानों के द्वारा ऑपरेट किया जाता था और गैसलाइट सिग्नल्स होते थे वो, और इसको इंस्टॉल किया गया था लंदन में इन दिसंबर 1868 में। So this knowledge I have taken from the Google, so I think this will be very helpful to all of you. So this is the signal light. First is red light, yellow light and green light. लेकिन इन लाइट का सीक्वेंस क्या होता है, हम कैसे जानें कि कौन सी लाइट हो जाए तो हमें क्या करना है, क्योंकि it is तीन लाइट्स में कंफ्यूजन तो है कि भाई कौन सी लाइट हो जाए तब हमें क्या करना है। तो I have made a poem for you. Red light red light what do you say, मतलब रेड लाइट रेड लाइट तुम्हारा क्या काम है, क्या कहती हो तुम। सो रेड लाइट कहती है I say stop and stop right away. इसका मतलब है कि जब रेड लाइट हो जाए तो आपको तुरंत रुक जाना है, बिल्कुल देरी नहीं करनी है, तुरंत रुक जाना है। Yellow light yellow light what do you mean, अब येलो लाइट का क्या मतलब है? I mean wait till the light is green. इसका मतलब है कि आप अपने वाहन को अब रेडी कर लीजिए। जो रेड लाइट हुई थी आपने अपने वाहन को पूरा स्टॉप कर दिया था, अब येलो लाइट हुई है तो इसका मतलब है कि आप रेडी हो जाइए, जैसे ही ग्रीन लाइट होती है आपको डिपार्ट करना है, आपको तुरंत निकल जाना है, लेकिन चलना नहीं है, आपको बस रेडी हो जाना है चलने के लिए। Green light green light what do you say, अब ग्रीन लाइट क्या कहती है, तो वो कहती है I say go and go right away, मतलब जैसे ही ग्रीन सिग्नल हो आपको तुरंत अपने वाहन को आगे बढ़ा देना है, ठीक है। तो जैसे ही ग्रीन सिग्नल्स होते हैं आप लोग कभी भी, अब जब कभी भी अपनी स्कूल वैन में या कार से या कहीं पे भी जाएं तो आप देखना कि सिग्नल्स का क्या रूल होता है। जैसे ही रेड लाइट होगी all vehicle will stop, and जैसे ही येलो लाइट होगी they will start their vehicle engines.
और जैसे ही ग्रीन लाइट होगी दे ऑल विल डिपार्ट. तो आई होप बच्चों आप लोगों को ये पोएम बहुत अच्छी लगी होगी और मैं अपनी बात को पूरा अच्छे से आपको समझा पाई होंगी। आज की इस वीडियो में इतना ही। सेकंड पार्ट जब हम इस वीडियो का लेके आएंगे तो उसमें हम कुछ रोड सिग्नल्स के बारे में जानेंगे, क्या होते हैं सिग्नल्स, क्योंकि आज मैं मैंने पूरा बता दिया तो आप कंफ्यूजन हो सक कंफ्यूजन हो सकती है आपको थोड़ी बहुत, इसीलिए आज के लिए बस इतना ही। कल फिर से हम हाजिर होंगे और आपको कुछ नई चीज़ें बताएंगे। तब तक आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से लर्न कर लीजिए। Okay then, bye bye.